हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए चार ऐसे बेस्ट कर्व डिस्प्ले वाले स्मार्टफोन लेकर आया हूं। अगर आपको जो है दोस्तों कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन चाहिए, फ्लैट डिस्प्ले नहीं चाहिए, तो आपको जो है दोस्तों मतलब बीस हज़ार के बजट के आसपास कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए और जो इनका प्राइसिंग जो है सत्रह हज़ार से मतलब बाईस हज़ार तक है, तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। चाहे आपको भरोसा हो आईकू, रियलमी, मोटो और इन चारों स्मार्ट मतलब इन चारों स्मार्टफोन्स में जो है दोस्तों बहुत ही बढ़िया Features मिल जाते हैं। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको Curved Display पसंद है, हालांकि गिरने के बाद टूटने के चांसेस थोड़े ज़्यादा रहते हैं, लेकिन केयर से यूज़ कर लेना, मज़ा काफ़ी आता है इसको यूज़ करने में, एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया रहता है। तो पहला स्मार्टफोन है दोस्तों हमारे पास मोटो का G85। ये भी सेल में जो है सोलह हज़ार के आसपास भी चल रहा था, लेकिन सत्रह का तो आपको ये मिल ही जाएगा आफ्टर डिस्काउंट। वैसे इसका रेट जो है दोस्तों अट्ठारह हज़ार रहता है। मोटो G85 जो है दोस्तों आपको जो है इसके अंदर आपको आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिल जाती है और डिस्प्ले के अंदर आपको जो है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। स्टॉक एंड्रॉइड मिलता है दोस्तों, फालतू की एप्लीकेशंस की झंझट नहीं है, एड्स के बिल्कुल भी आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती है। तो डिस्प्ले का जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिया गया है, आप देख सकते हैं। कर्व डिस्प्ले आपको मिलती है इसके अंदर, तो डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा शानदार इसके अंदर आपको दी गई है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दोस्तों। कर्व डिस्प्ले मिल जाती है तो एक्सपीरियंस जो है काफ़ी प्रीमियम हो जाता है। इस वजह से जो है दोस्तों ये स्मार्टफोन जो है काफ़ी बढ़िया बन जाता है, सबसे ज़्यादा सस्ता और क्वालिटी वाइज बढ़िया स्मार्टफोन जिसके अंदर आपको कर्व डिस्प्ले भी दी गई है। डिस्प्ले की जो क्वालिटी है पी ओलेड है दोस्तों, क्वालिटी भी बहुत तगड़ी है इसके अंदर, कलर्स वगैरह बहुत ही बढ़िया मिलते हैं, ब्राइटनेस बहुत अच्छी है। तो डिस्प्ले की चाहे बात हो क्वालिटी या डिज़ाइन की, और सबसे मेन चीज़ डिस्प्ले कर्व है क्वालिटी के साथ, तो ये चीज़ तो बहुत ही कमाल की है इसमें। इसके अंदर आपको जो है वीगन लेदर फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है, तो डिज़ाइन की क्वालिटी भी काफ़ी तगड़ी इसके अंदर आपको मिल जाती है, आपको डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है बैक साइड पर इस तरीके के डिज़ाइन में फिफ्टी एम पी मेन कैमरा दिया गया है। कैमरे की परफॉर्मेंस भी आपको प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक मिल जाती है इसके अंदर। काफ़ी स्लिम फ़ोन है, पतला फ़ोन है दोस्तों, ये चीज़ भी आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। नीचे की तरफ सिम की ट्रे मिलती है, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं, चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर मिल जाता है, साइड में वॉल्यूम के बटन, पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर है। ऊपर की तरफ डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिलता है इसमें। साउंड की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन हेडफोन जैक नहीं है इसमें, तो ये चीज़ की दिक्कत है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, तैंतीस वाट के चार्जर के साथ एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। और प्रोसेसर मिलता है दोस्तों इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन सिक्स एस जेन थ्री, तो परफॉर्मेंस भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। थोड़ी बहुत आपको गेमिंग करनी है तो दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको गेमिंग की वजह से ही फ़ोन खरीदना है तो दूसरे स्मार्टफोन्स भी हैं इसके बाद तीन तीन, तो उनको भी ज़रूर देखिएगा वीडियो एंड तक। तो ये सारे स्मार्टफोन के मतलब ये सारी खूबियाँ जो है मोटो के G85 में मिल जाती है दोस्तों। सोलह हज़ार से अट्ठारह हज़ार के बीच में आपको ये फ़ोन मिल जाएगा। क्वालिटी वाइज बहुत ही तगड़ा है, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है ये, अगर आपको मोटो पे भरोसा है। दूसरा आप, आपको मिलता है दोस्तों आईकू का Z9s, ये आपको मिल जाएगा दोस्तों उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार तक। प्राइसिंग मतलब ऊपर नीचे होती रहती है, तो वो चीज़ इसके अंदर भी आपको देखने को मिलती है। अब जो दोस्तों इसके अंदर आपको जो Features मिलते हैं, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज इसके अंदर आपको दी गई है, तो रैम और स्टोरेज इसके अंदर भी आपको सही मिल जाती है मोटो के बराबर ही, लेकिन इसका रेट जो है मतलब उससे दो तीन हज़ार रुपये महंगा है।
इसके अंदर आपको जो है दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले दी गई है और डिस्प्ले के अंदर आपको जो है दोस्तों रिफ्रेश रेट जो मिलता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का मिल जाता है। इसके अंदर भी एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, तो चलाने में काफ़ी बढ़िया लगता है ये फ़ोन भी। तो ये चीज़ इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया दी गई है। यूआई इस तरीके से मिलता है दोस्तों, नॉर्मल टाइप का ब्लॉटवेयर भी थोड़ा बहुत दिया गया है, तो उनको आप डिलीट कर दिएगा फालतू की एप्लीकेशंस। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी भी काफ़ी तगड़ी है। इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है और डिज़ाइन इसके अंदर भी आपको कर्व मिलता है। तो आप आईकू का Z9s ले सकते हैं। Z9 जो है दोस्तों एक्स भी आता है और Z9 light भी आता है, तो आप याद रखिएगा एस वाला मॉडल है ये। अगर आपने मतलब Z9 light खरीद लिया तो आप जो है मतलब दस हज़ार पे पहुंच जाएंगे, उसके अंदर आपको जो चार्जर भी नहीं मिलेगा। सस्ता सा फ़ोन है वो दस हज़ार के आसपास, और ये आपको Curved Display के साथ मिलता है Z9s। तो दोस्तों इस तरीके से आपको जो है दोस्तों इसके अंदर डिस्प्ले का डिज़ाइन दिया गया है। बाकी बैक साइड से भी इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा तगड़ा आपको मिलता है। इस तरीके के लुक में आपको डिज़ाइन दिया गया है। प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी है, काफ़ी ज़्यादा शाइनी है। तो इस तरीके से आपको पैटर्न दिया गया है। आईकू की ब्रांडिंग नीचे मिल जाती है, फ्लैश लाइट के साथ साथ और लाइट भी मिलती है और इसके अंदर आपको 50 एमपी मेन कैमरा दिया गया है। परफॉर्मेंस भी आपको कैमरे की काफ़ी तगड़ी मिल जाती है। इसके अंदर कैमरा भी काफ़ी सही है दोस्तों, और ऑरा लाइट का फीचर भी मिलता है, तो इस वजह से काफ़ी इनहेंस हो जाती है। ये चीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेफ्ट साइड से देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको प्लेन डिज़ाइन दिया गया है। सिल्वर कलर में आपको जो फ्रेम मिलता है दोस्तों, लेकिन इस पर स्क्रैचेस बहुत जल्दी आ जाते हैं। हेडफोन जैक दिया गया है, इसके सॉरी हेडफोन जैक नहीं मिलता इसमें भी, इसमें भी नहीं है। फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर आपको मिल जाता है इस फोन में, तो ये चीज़ आपको इसमें भी बढ़िया दी गई है। पचपन सौ एम एच की बैटरी मिलती है, तो बैटरी इसके अंदर आपको और ज़्यादा अच्छी दी गई है और प्रोसेसर भी मोटो से ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है इसके अंदर, मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7300। तो अगर आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो दोस्तों बढ़िया परफॉर्मेंस और बैटरी के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। बाकी मोटो का G85 फिर भी जो है यूआई को लेकर डिस्प्ले के कलर्स में थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा है और जो दोस्तों उसका यूआई ज़्यादा बढ़िया है और डिज़ाइन की क्वालिटी अच्छी है, प्राइसिंग थोड़ी इसकी कम है, इसका रेट आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है। बाकी जो है दोस्तों बैटरी और प्रोसेसर इसमें आपको ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। गेमिंग आपको ज़्यादा करनी है तो आप इस फोन के लिए ट्राई कर सकते हैं, ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अब दोस्तों अगले फ़ोन की तरफ, जो कि है रियलमी का P2 Pro, जो कि रियलमी ब्रांड की तरफ से आपको मिल जाता है दोस्तों। अब ये P2 Pro जो है दोस्तों ये भी काफ़ी तगड़ा फ़ोन है रियलमी का। अगर आपको फ़ोन लेना है, जैसे आपको रियलमी पसंद है, बहुत सारे मतलब लोगों को कुछ कुछ ब्रांड ही पसंद होते हैं कि आप भी उसी ब्रांड में फ़ोन खरीदना है, उसके अलावा तो किसी पे भी भरोसा नहीं है। तो आप जो है दोस्तों P2 Pro देख सकते हैं। ये स्मार्टफोन आपको जो है मतलब वैसे तो बाईस हज़ार में ये जो है बाईस हज़ार इक्कीस हज़ार के आसपास लॉन्च हुआ, लेकिन ये आपको बीस हज़ार के आसपास मिल जाएगा। इसकी प्राइसिंग इसी के आसपास रहती है। तो बीस हज़ार के आसपास इसके अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले जो दी गई है उसकी क्वालिटी कैसी मिलती है। एक तो इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, यूआई इस तरीके से दिया गया है, फालतू की एप्लीकेशंस काफ़ी ज़्यादा ही भर भर के इसके अंदर आपको मिल जाती हैं, ब्लॉटवेयर दिया गया है उनको आप डिलीट कर दिएगा। डिस्प्ले इसके अंदर भी आपको कर्व दी गई है, क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है इसके अंदर भी, कर्वनेस काफ़ी ज़्यादा इसकी डिस्प्ले की, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। कॉर्नर्स भी काफ़ी ज़्यादा कर्व देखने को मिलते हैं, तो वो चीज़ आपको जो है दोस्तों एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर कर्व कर्व मिल जाएगा, तो ऐसा सा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। बाकी क्वालिटी को लेकर डिस्प्ले की इसमें भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्वालिटी वाइज डिस्प्ले इसकी भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर भी आपको मिल जाता है। बाकी डिज़ाइन आप देखेंगे दोस्तों इस तरीके के लुक में आपको मतलब जो है कैमरा दिया गया है बीच में, और जो है दोस्तों इस तरीके से डबल शेड में आपको जो है डिजाइनिंग देखने को मिलती है। इसके अंदर डबल कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है और इस तरीके से बैक पैनल पर पूरा प्लास्टिक के टाइप का बैक पैनल है, लेकिन एस शेप में जो है इस तरीके से डिजाइनिंग करी गई है।
तो जैसे ही आप इसको लाइट में ऐसे मूव करेंगे तो इस तरीके से पैटर्न मिल जाएगा। 50 एमपी मेन कैमरा है, परफॉर्मेंस आपको कैमरे की काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। लेफ्ट साइड से देखेंगे प्लेन डिजाइन है, नीचे की तरफ आपको सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड फाइव जी के अंदर आप लगा सकते हैं दोस्तों। साइड में आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन हैं और पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर ही है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको जो है स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। इसके अलावा जो दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू मिलता है, तो परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर भी सही मिल जाएगी। प्रोसेसर इसके अंदर आपको अच्छा दिया गया है और बैटरी दी गई है बावन सौ एम एच की, तो बैटरी बैकअप भी एक दिन का आराम से इसके अंदर मिल जाएगा। प्रोसेसर भी बढ़िया मिलता है, तो अगर आपको रियलमी ब्रांड पे भरोसा है दोस्तों तो आप इसको देख सकते हैं। रियलमी P2 Pro भी आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा, परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाएगी और जो दोस्तों कैमरा भी इसके अंदर आपको सही मिल जाता है, बैटरी भी अच्छी दी गई है और जो दोस्तों इसी के साथ 80 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी तगड़ी मिल जाती है दोस्तों, ओलेड डिस्प्ले दी गई है और डिस्प्ले कर्व मिल जाती है इसके अंदर भी। तो रियलमी पे भरोसा है तो आप इसको देख सकते हैं दोस्तों। इसकी प्राइसिंग वैसे थोड़ी सी हाई रहती है उन सब ब्रांड्स के कंपैरिजन में। बाकी एक मोटो का जो है G85 ऐसा सस्ता तो है, लेकिन उसके साथ साथ एक जी मतलब ये जो आता है फ्यूजन भी मिलता है आपको, Edge 50 Fusion. ये वैसे अभी इक्कीस हज़ार का चल रहा है, इक्कीस बाईस के आसपास, लेकिन ये तेईस का स्मार्टफोन है दोस्तों। तेईस हज़ार का जो है दोस्तों पहले लॉन्च हुआ था, अभी सेल में रेट डाउन चल रहा है इसका, वरना तो ये जो है आउट ऑफ स्टॉक ही रहता है तेईस हज़ार में भी हमेशा, और बहुत ही डिमांडिंग फ़ोन है ये तो। ये आपको मिलता है दोस्तों मतलब तेईस हज़ार से इक्कीस हज़ार के बीच में आपको कहीं भी प्राइसिंग पे मिल ही जाएगा ये। इसी के साथ जो दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले दी गई है पीओलेड। वैसे G85 जो है ना इसी का छोटा भाई है, उसी के जैसे Features मिलते हैं इसके अंदर भी, लेकिन ये और भी ज़्यादा तगड़ा है। इसके अंदर आपको आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज दी गई है, पीओलेड डिस्प्ले मिल जाती है, डिस्प्ले के कलर्स काफ़ी तगड़े हैं और भी ज़्यादा जो है डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा मिल जाता है इसके अंदर मोटो G85 से, और डिस्प्ले के कलर्स भी और ज़्यादा तगड़े मिलते हैं, ब्राइटनेस भी ज़्यादा अच्छी दी गई है, तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है दोस्तों। डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, कलर्स काफ़ी अच्छे हैं और ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर जो है दोस्तों ये आपको फ्यूजन और ज़्यादा बेटर मिल जाता है। Curved Display तो है ही, और भी ज़्यादा एक्सपीरियंस बेटर मिलता है इसके अंदर। डिज़ाइन इसके अंदर आपको दिया गया है दोस्तों वीगन लेदर फिनिश में, तो क्वालिटी डिज़ाइन की इसके अंदर भी काफ़ी तगड़ी मिल जाती है। थोड़ा सा डस्टी डस्टी हो जाता है, मतलब ये जो है मिट्टी विट्टी वगैरह इस पर चिपक जाती है, इस तरीके का डिज़ाइन है। तो ये चीज़ जो आप वैसे क्लीन करेंगे तो दिक्कत नहीं होगी, साफ़ हो जाएगा एकदम। वैसा नहीं है कि मतलब बहुत ही ज़्यादा स्क्रैच आ गया, स्क्रैचेस की प्रॉब्लम बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी इसके अंदर। 50 एम पी मेन कैमरा दिया गया है, कैमरे की परफॉर्मेंस भी काफ़ी तगड़ी इसके अंदर आपको मिल जाती है। लेफ्ट साइड से देखेंगे बिल्कुल ही प्लेन डिजाइन मिलता है, नीचे की तरफ से देखेंगे चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर माइक मिल जाता है, सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। और जो है दोस्तों in display fingerprint scanner, side में वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, ऊपर से देखेंगे नॉइस कैंसिलेशन माइक है और जो है दोस्तों डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है। पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है और जो रियलमी में प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू, वही प्रोसेसर इसमें भी मिल जाता है, तो परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर भी बढ़िया मिल जाएगी। बाकी जो दोस्तों मतलब परफॉर्मेंस के हिसाब से सारे स्मार्टफोन्स आपको बढ़िया मिल जाते हैं, प्रोसेसर भी अच्छा है सभी के अंदर और डिस्प्ले भी कर्व दी गई है, तो ये सारे स्मार्टफोन्स जो है क्वालिटी में आपको काफ़ी तगड़े मिलते हैं। Edge 50 Fusion का थोड़ा सा जो है दोस्तों इन हैंड फील अलग ही है इन सब में। एक तो जो आईकू का Z9s भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, परफॉर्मेंस भी बढ़िया है और जो है दोस्तों रियलमी P2 Pro भी आपको काफ़ी तगड़ा मिल जाता है, उसके अंदर भी आपको बढ़िया Features दिए गए हैं। बाकी मुझे इन सब में सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मोटो का G85।
और जो है मोटो का Edge 50 Fusion. ये दोनों ही स्मार्टफोन्स मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे, मतलब इन हैंड फील अलग ही लग रही है इन दोनों फ़ोन्स की, P2 Pro और iQoo Z9s के कंपैरिजन में भी। बाकी जो दोस्तों फिर भी आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है कि आपको इन चारों Curved Display वाले स्मार्टफोन्स में किस मतलब किस ब्रांड पे ज़्यादा भरोसा है और आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये चीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस ब्रांड पे आपको ज़्यादा भरोसा है और आप जो है Curved Display वाला स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो आप इन चार, चारों में से कौन सा खरीदेंगे, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आपने है सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। कोई सा भी स्मार्टफोन खरीदना ऑनलाइन तो जो है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से खरीद लीजिएगा या कुछ और आइटम भी। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।